आज ही के दिन हुआ था वन डे क्रिकेट का जंग इंग्लेंड और आस्ट्रेलिया के बीच खेला गया था इंग्लेंड के मेरिल बोन क्रिकेट क्लब ने हुआ वो मुकाबला 40-40 ओवर का था पहले वन डे मुकाबले में आस्ट्रेलिया के कप्तान बिल लॉरी ने टॉस जीत कर पहले गेंद बाजी करने का फैसला किया था जो प्रीबॉय एक उटने वन डे इतिहास की पहली गेंद खेली और क्रिकेट में सबसे पहले आउट होने वाले बल्लेबाज भी वही बने इस मुकाबले में 49.4 ओवर में इंगलेंड की पूरी टीम 190 रन पर आउट हो गई थी आस्ट्रेलिया ने इसके जवाब में 34.6 ओवर में 5 विकेट के नुकसान पर 119 रन बनाए और मैट जीत लिया था